नमस्कार दोस्तों, welcome to financeshala. आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं don't forget to subscribe, क्योंकि हो सकता है आपसे कोई फ्यूचर में आने वाली वीडियो छूट जाए, इसीलिए don't forget to subscribe and अगर आपको वीडियो पसंद आए don't forget to like as well. चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक मैंने बोर्ड पे लिख दिया है, जिसका नाम है don't stop your S I Ps. किसी भी सिचुएशन में आपको अपनी एस I P रोकनी नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे अरे ये तो इतनी छोटी बात है, ये क्यों, इस पे वीडियो क्यों? मगर ये बात छोटी तो ज़रूर है, मगर ये बात हर इंसान के दिमाग में आती है जैसे ही सिचुएशन डाउन टर्न ले लेती है। आज बुल मार्केट चल रहा है, सब कुछ ठीक है, सारे स्टॉक्स बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, मगर जैसे ही हलचल होती है मार्केट में, वेदर वो इलेक्शंस हो या वॉर हो जाए या कोविड नाइन्टीन आ जाए, कोई एपिडेमिक आ जाए, कोई भी सिचुएशन हो, मार्केट को तो बहाना चाहिए डुबकी लगाने का। उस टाइम उस टाइम अच्छे अच्छे इन्वेस्टर्स जो होते हैं उनके दिमाग में ये ख्याल ज़रूर आता है कि अरे चलो पैसा निकालो मार्केट से, पैसा डालने की और ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको थोड़े से फैक्ट्स दूंगी, हिस्टोरिकल डेटा आपको बताऊंगी, जिसके वजह से आपको पता चल जाएगा कि मार्केट गिरती तो ज़रूर है मगर लॉन्ग टर्म में पैसा बनता ही है, चाहे आप स्टॉक्स में लगाएं, फंडामेंटली गुड स्टॉक्स हों या uh, जो स्टॉक्स uh, आपको uh, बहुत लंबे समय से मार्केट में हैं, जिनकी फ्यूचर ग्रोथ बहुत अच्छी होने वाली है, फ्यूचर ओरिएंटेड स्टॉक्स हैं जिन पे गवर्नमेंट फोकस करिए, ऐसे स्टॉक्स या म्यूचुअल फंड्स जो आप अच्छे से रिसर्च करके पढ़ेंगे। अगर आप ऐसे म्यूचुअल फंड एंड स्टॉक लेंगे आपका पैसा लॉन्ग रन में बनेगा ही बनेगा। एक और चीज़, अगर मैं आपको अगर मैं आपको ये बात फैक्ट से बताऊं तो मोस्ट रीसेंट इवेंट जहां सबसे ज़्यादा गिरावट मार्केट में थी वो क्या था? कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन में मार्केट जो था, यानी कि निफ्टी फिफ्टी अगर हम ले लें, निफ्टी फिफ्टी बारह हज़ार पॉइंट्स पे घूम रहा था, मगर जैसे ही कोविड नाइन्टीन आया फिफ्टी परसेंट की ड्रॉप मार्केट में आई, सीधा मार्केट टूट के कहाँ गिरा? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पॉइंट्स में। तो चाहे आप स्टॉक्स में हो, चाहे आप म्यूचुअल फंड में हो, सब जगह आपकी रिटर्न्स नेगेटिव रही होंगी, बहुत गिर गई होंगी, बहुत ख़राब परफॉर्मेंस हर स्टॉक या म्यूचुअल फंड ने बना के दी। ऐसे में क्या करना चाहिए था? एस I P बंद कर देनी चाहिए थी? नहीं। अगर इतनी बड़ी डिजीज़ या एपिडेमिक, इस पोजीशन में भी अगर आपका पैसा जो है वो लंबे समय में बना ही है, स्टॉक्स रिकवर करे, म्यूचुअल फंड्स रिकवर करे, तो इसका मतलब यही हुआ ना कि लंबे समय में आपका पैसा हंड्रेड परसेंट बनेगा ही बनेगा, प्रोवाइडेड आपने अच्छे म्यूचुअल फंड और अच्छे स्टॉक्स पकड़े होंगे तो।
अच्छा जी, अब हम एक छोटा सा एग्जाम्पल करेंगे, तीन फ्रेंड्स को डिस्कस करेंगे जिनका three different types of mindsets थे। उस केस में हम ये डिसाइड करेंगे कि आप उसमें क्या हैं और आपको क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। टेबल की हेल्प से समझते हैं। तीन फ्रेंड्स थे, एक फ्रेंड का नाम था आलिया, दूसरे फ्रेंड का नाम था कटरीना, तीसरी फ्रेंड का नाम था दिव्या। अब ये तीन दोस्त थे। अब हम तीनों का माइंडसेट समझेंगे कि तीनों ने कोई भी ऐसी सिचुएशन जब आती है जब मार्केट बहुत ड्रॉप करता है, उस समय तीनों ने डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें की। अब उनसे समझेंगे कि हमें क्या करना चाहिए, इनसे ही हम सीखने की कोशिश करेंगे। सो, अगर मैं बात करूँ माइंडसेट की, आलिया ने क्या किया, अपनी जो SIP है वो स्टॉप कर दी और तो और पैसे को रिडीम कर लिया। कटरीना ने क्या किया, SIP स्टॉप कर दी, ये सोच के कि अरे मार्केट तो और गिरेगी और पैसा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मगर इसने रिडेम्पशन नहीं की, पैसा मार्केट में जितना लगा था उसको इन्वेस्टेड ही रहने दिया। तीसरी फ्रेंड दिव्या ने क्या किया, SIP भी बंद नहीं की और रिडीम भी पैसा नहीं किया। अच्छा जी, तो अब हम ये देखते हैं कि तीनों के रिजल्ट्स क्या रहे, तीनों की रिटर्न्स कैसी कैसी बनी। सो, अगर मैं X I R R returns की बात करूँ तो आलिया की माइनस ट्वेल्व परसेंट रही, कटरीना की ट्वेंटी परसेंट रही और दिव्या की फिफ्टी वन परसेंट रही। अगर मैं एब्सोल्यूट रिटर्न्स की बात करूं तो आलिया की माइनस सिक्स, कटरीना की नाइन परसेंट और दिव्या की ट्वेंटी टू परसेंट रिटर्न्स बनी है। तो आप तीनों दोस्तों को साइड बाय साइड कंपेयर कर सकते हैं और देख सकते हैं कि किसकी रिटर्न्स लंबे समय में ज़्यादा बनी है, उसकी जिसने पैसा पूरी तरीके से मार्केट से निकाल दिया या उसकी जिसने मार्केट में पैसा इन्वेस्टेड रखा और तो और अपनी SIP भी कंटिन्यू रखी। सो, एक दो तो मैंने आपको सिचुएशन बता दी, जैसे कि कोविड नाइन्टीन बता दिया, कोई वॉर जैसी सिचुएशन, हर सिचुएशन में मार्केट ने, लेकिन मार्केट जो है ना वो ऐसे सीधी लाइन से ऊपर नहीं जाता है, वो थोड़ा चलता है, थोड़ा गिरता है, थोड़ा चलता है, थोड़ा गिरता है, मगर लंबे समय में उसकी जो पोजीशन है ना वो अपवर्ड्स ही रहती है। इसीलिए आप जिस भी वे से मार्केट में इन्वेस्टेड हैं, अगर आप एक बात पे विश्वास रखते हैं, दैट इज़ हमारी कंट्री की ग्रोथ में इंडिया डेवलपिंग से डेवलप नेशन बनने वाला है, उस सिनेरियो में अगर आप इस बात पे विश्वास रखते हैं तो कोई भी, कोई भी सरकार आए, कोई भी गवर्नमेंट आए, कोई भी वॉर हो जाए, दुनिया कैसी भी चले, हमारे, हमारी स्टॉक मार्केट जो है उसने अच्छा ही परफॉर्म करना है। और अगर स्टॉक मार्केट अच्छा करेगी तो आपका जो म्यूचुअल फंड है वो भी अच्छा परफॉर्म करेगा ही करेगा। अभी बुल मार्केट चल रही है तो आपका ओपिनियन यही होगा कि अरे यार ये वीडियो इसकी क्या ज़रूरत थी, SIP तो हम बंद करने नहीं वाले हैं। मगर अभी भी कुछ लोग ऐसे सोच रहे होंगे कि क्यों ना हम SIP बंद कर देते हैं, इलेक्शन के रिज़ल्ट का हमें पता नहीं है, बाद में शुरू करेंगे फिर से। कभी भी आपने अपनी SIP बंद नहीं करनी है। अगर आप बंद कर देंगे तो क्या होगा, लाखों का नुकसान। Continuity in the long run in mutual funds he best C A G R, best returns कमाने का ज़रिया है। अगर आप अपनी कंट्री की ग्रोथ पे विश्वास करते हैं, अगर आप अपने म्यूचुअल फंड पे विश्वास करते हैं, तो लंबे समय में ही इन्वेस्टेड रहिए, यही हम सब के लिए अच्छा रहेगा। अगर आपको ये सिंपल टॉपिक समझ में तो सबके ही आ गया होगा, मगर अगर इस टॉपिक जैसी इन्फॉर्मेशन आपको और देखनी है, सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा ध्यान देना है, तो आप कमेंट कर सकते हैं। कोई और डाउट है उसके बारे में भी आप मुझे लिख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, don't forget to like. Thank you so much for watching. Happy investing. Bye.